हम को बहुत मिस करते हैं, हमीशा आज घार आए हम कुछ नहीं आ नहीं पादर, आपके और नहीं साथ, आपका बहुत अच्छा रेलेशन्शिप नहीं से, क्या कहना चाहिए भपी जी हमारे भाई जैसे थे, बहुत अच्छे प्यारे इंसान, और जो संगीत उन्होंने दिया, वो तो अमर है, मैं कल ही एक कॉंसेट में उनका गाना गा रहा था, चलते चलते मेरे एक इतियाद रखना, सब लोग गाते हैं हो गाना, हम सारी दुनिया में गाते हैं और लोग इस गाने का बहुत मज़ा लेते हैं, पूरी पब्लिक गाने लगती है, पूरी आउडियोंस तो आज उनके ही घर में हम मिले हैं, अभी मैंने गाना रिकॉर्ड किया जो वपीदा की आवाज में उन्होंने कंपोस करते समय गाया था, और मैंने उसको अभी डब किया, अपनी आवाज में और इस फिल्म का वो बहुत कुपसूरत देतरी दाना है उनकी जो म्यूजिक लेगसी को आज पॉवर्ड देखे जारे हैं, गोविल्डी और इवाजिवर्डी काम वी तो और प्रॉड़क्शन आवसा जोर्ज के, इसके वाले नाव क्या था? देखे एक फिल्म आई थी वीर जारा, उसमें संगीत था मदन महंजी का, और मदन महंजी जा चुके थे, ये चीज दोरा ही जा रही है, भपी लेरी जा चुके हैं, भगवान के चड़ों में बैठे हैं, और उनके द्वारा बनाया गया संगीत, अब इस फिल्म में आ रहा ह तो वही वीर जादा फिर से दोरा ही जा रही है, उस फिल्म ने हंगामा किया था, उस फिल्म के म्यूजिक ने हंगामा किया था, और वही चीज मुझे विश्वास है कि इस फिल्म से आप आएंगे अब बोट अच्छा लग रहा है, बपीदा जिस तरक का काम किया है, जो मुझे को दिया है, उनके साथ मेरे व्यक्तिक्त संबन भी रहे अब उनके इस प्रदक्शन से जोड़के मैं बहुत अच्छा मैसूस कर रहा हूं, इस प्रदक्शन को तो मैं अपना 100% दे पाऊं। ऐसी मेरी कोशिश रहेगी और यही मेरी शद्धान जली भी रहेगी हमरे बपीदा को। ताजिब जी फिल्म आप प्रेच कर दें इमोशनल वोमेट हैं सब के लिए? कि अप्रेच के साथ हम बहुत सारों यहीं क्या है तो मेरे पाधर में उनकी शायर एक फिल्म थी कि थर्ड़ फिल्म पापी तुकर वो उनके साथ में अनके साथ मन्की एंस्योसियशषिश्ट वोशूसर चाही हैं लेट सेविटीजटीज की होगी शायर तो मेरा आना जाना का पिरा मैंने भी काफी गाने उनके साथ लिखे तरी बारा तेरा गाने तो मेरे उनके साथ रिकार्ड हुए तो बहुत अच्छी एसोसेशन रही है हैं मिलते जुनते रहे हैं और वो देख पाइस सी फीलिंग है यहां आके जहां जब भी आते थे जब भी उनसे मिल जब तो बहुत अच्छा लगता था आज तो बहुत जैदा अच्छा लग रहा है क्योंकि एक लिगे सी आगे जा रहे हैं उनका काम हमेशा याद रहे दालों जब तक फिल्म बश्चन रहे गए जब तक दुनिया रहेगी वो उनको काम हमर रहेगा तो उसके इसाब से उनकी लीके से अभी फारवर्ड लेके जा रहे हैं तो बहुत अच्छा ही होना चाहिए तो तक तक पर देजा है यह फिल्म मेरे इसाब से हम लोग किसी भी हाल में देजा है मार्च के आंट तक रिलीज करने का हमारा टार्गेट है मार्च का टार्गेट है और मेरे खिलते मार्च में ही होगी रिलीजा है भपी जी के फादर से मेरी बहुत अच्छी जान पचान थी वो जब भी मुझे मिलते थे, मुझे कहते थे अनुप तुम क्यों नहीं आता है, हम तुम को बहुत गाना गावाना चाहता है तुम इदा उदर प्रोग्राम में बिजी हो जाता है फिर मुझे कहते थे कि जो कर रहे हो उसमें मज़ा आता है ना मैंने का बहुत मज़ा आता है, कहते लेकिन कभी कभी आया करो बपी अच्छे गाने बना रहा है तुमारे लिए अब मैंने दो-तीन गाने गाई भी थे बपी जी के मुझे बड़ा मज़ा आया था गाँ के एक खास बात जो थी बपी जी में कि वो आर्टिस्ट को देख के गाना बनाते थी किशोर कुमार के लिए बनाएंगे तो उनके लिए बनाएंगे तो जब मुझे सोचा कैसा गाना देना थी है तो मेरे हिसाब का गाना बना के दिया और मुझे बड़ी खुशी हुई जब हम गाने गए तो मैं गाते-गाते मैंने उनसे कहा कि ये गाना आपने मुझे सोच के बनाया कहते है कि मैंने सोचा था मैं तुमको तब बुलाओंगा गाने के लिए जब मैं कोई बड़ी फिल्म साइन करें और वो बड़ी फिल्म उन्होंने साइन की उसमें आमीर खां हिरो थे इसी का नाम जिंदगी उसका टाइटिल सांग मैंने गाया तो जब मैं वो गा रहा था तो मेरे पास आए अंदर केविन में कहने लगे अनुक जी ये आपके उपर पिक्शराइज करना है मुझे गाना मैंने कहा ठीक है तो प्रोडूसर भी आगए अघ्र आगे अंदर आगे हैं अमीर कहा आगे ठीक है जी अपके पिक्शराइज करेंगे तो उसमें मेरे उपर वो प्रोड़ साहब के उपर गाना पिक्शराइज है तो प्राण साहब के साथ हमने वो गाना शूट किया मज़ा आगया था क्या प्रांस आप काम कर रहे थे और मुझे प्रांस साअब में बाद में कहा ये गाना जो है मुझे जरा रिकॉर्ट करके बहुज़ना मुझे बड़ा अच्चा लिगा तो मैंने प्रांस साब को KAsset उन दिनों चलता था कैसेट में रिपॉर्ट करें को भीजा था, वो सुनते थे, उनको बहुत अच्छा लगता था. इसी का नाम जिंदगी, इसी का नाम जिंदगी, इसी का नाम जिंदगी. शुब्षाथा था. से बढ़ घर एक किन समभी को सिधिवा से जो बीड़ नियुकर अपर एक सबस्टा है और आपका अधाना इनको है इसा भीडा लॉड़ रॉड अपर एकिल में अपर को यह सबस्टा है जिस पोसिव पॉड़ I said, yeah, I'm an actress, I have done a lot of albums, but then I don't know what happened, so I just go there, start singing. So Bhapida had made a decision, and then I had made a decision, for which I'll be always very, very grateful to him. वो जन्तिकी की बहुत बड़ी याद है, हर कलाकार का सफना है कि वो रहा होगा कि वो उनके म्यूजिक के अंडर गाना गाई ने, उनके सर्ट टुएट गाई, मेरा सफना उन्होंने पूरा किया, वो बहुत बड़ा एक ऐसान मेस्ज़ू है। किसी का समाल?